जियो बहुत सारे ऑफर्स लेके आया है पिछले छः आठ महीने एक साल में, और अभी तक ऑफर्स ही चल रहे थे। हम सब फ्रीली डेटा यूज़ कर रहे थे, हम सब फ्रीली कॉल्स कर रहे थे, लेकिन अब जियो ने उनके जो स्टैंडर्ड रेगुलर प्लान्स हैं वो अनाउंस किए हैं। दोस्तों, प्रीपेड में सबसे छोटा प्लान है उन्नीस रुपए का। इस प्लान में पहले डेटा नहीं मिलता था, लेकिन अब जो नए प्लान्स उन्होंने जो अनाउंस किए हैं जियो ने, उसमें आपको 200 एमबी का डेटा मिलेगा और एक दिन का वैलिडिटी होगा, and of course free unlimited calling भी मिलेगा उसके साथ में। लेकिन उसमें थोड़ा सा एक चीज़ है, अगर आपने प्राइम को सब्सक्राइब किया है और फिर उसके बाद में उन्नीस रुपये का रिचार्ज करते हैं तो आपको 200 एमबी मिलेगा। अगर आपने प्राइम आप सब्सक्राइबर नहीं हैं तो आपको सिर्फ 100 एमबी मिलेंगे। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजिएगा, आपको तुरंत नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। दूसरा प्लान है उनचास रुपए का, फोर्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें जिसकी वैलिडिटी है थ्री डेज, जिसमें आपको अगर आप प्राइम सब्सक्राइबर हैं तो आपको 600 एमबी मिलेंगे, अगर आप नॉन प्राइम सब्सक्राइबर हैं तो 300 एमबी का डेटा आपको मिलेगा और ये तीन दिन में आप यूज़ कर सकते हैं। तीसरा प्लान है छियानवे रुपये का और जिसकी वैलिडिटी है सात दिन, और इसमें आपको वन जी बी एवरी डे, मतलब सात जी बी टोटल मिलेगा। अनलिमिटेड इंटरनेट है। F U F U P होने के बाद वन जी बी का जो एफ यू पी होता है उसके बाद में one twenty eight K B P S पर आपको स्पीड मिलेगा। पर याद रखिए, ये आप अगर प्राइम मेंबर हैं तो, अगर प्राइम मेंबर नहीं है तो फिर 600 एम बी सात दिन के लिए मिलेगा छियानवे रुपये में, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ में। दोस्तों, चौथा प्लान जो है प्रीपेड प्लान, वो है एक सौ उनचास रुपये का, जिसकी वैलिडिटी है 28 डेज। अगर आप प्राइम मेंबर हैं तो आपको टू जी बी मिलेगा 28 डेज पे, पर डे नहीं, 28 डेज में यूज़ करने के लिए आपको टू जी बी मिलेंगे। अगर आप नॉन प्राइम मेंबर हैं तो आपको वन जी बी मिलेगा। और दोस्तों याद रखिए, ये जो है ये अनलिमिटेड प्लान नहीं है, मतलब आपको टू जी बी ख़त्म होने के बाद आपको अगर आपने यूज़ किया तो आपको उसका पैसा देना पड़ेगा एट ट्वेंटी फाइव पैसे पर thousand, that is one M B, पच्चीस पैसा एक एम बी के लिए। दोस्तों, पांचवा प्लान जो है वो मेरे को मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा पॉपुलर होने वाला है, जो तीन सौ नौ रुपये का है, जिसमें आपको one G B data twenty eight days के लिए पर डे मिलेगा, मतलब टोटल ट्वेंटी एट जी बीज, अट्ठाईस जी बी डेटा आपको यूज़ करने को मिलेगा 309 के प्लान में। और याद रखिए, ये अनलिमिटेड प्लान है, इसका मतलब अगर वन जी बी आप यूज़ करते आपका ख़त्म हो जाता है, उसके बाद में one twenty eight K B P S के स्पीड से आपको डेटा यूज़ कर सकते हैं अनलिमिटेड। इसमें और एक फ़ायदा है तीन थ्री जीरो नाइन के प्लान में, पहला जो रिचार्ज होगा आपका वो आपको 84 डेज मतलब 28 इंटू थ्री साइकिल्स तीन आ, महीने तक का आपको उसका फ़ायदा मिलेगा। मतलब टोटल 84 जीबी ऑफ डेटा आपको मिलेगा 309 के पहले रिचार्ज पे। एंड सब्सिक्वेंटली उसके बाद में हर महीने आपको 309 का रिचार्ज करना पड़ेगा और एक महीने का आपको वैलिडिटी होगा, 28 जी बी डेटा मिलेगा, unlimited calling and unlimited roaming and apps वगैरह वो बाकी सब आपको मिलेंगे उसके साथ में। दूसरी बात, 309 के आगे, 309 और उसके आगे वाले जो भी प्लान्स हैं सब में आपको अनलिमिटेड एसएमएस भी मिलते हैं। छठा प्लान प्रीपेड में जियो का है 509 का। 309 के जैसे ही सब कुछ सब बेनिफिट्स मिलेंगे। एक जीबी के जगह पर आपको दो जीबी पर डे यूज़ करने को मिलेगा। इसका मतलब आपको महीने का 56 मिलेगा। लेकिन इसमें भी आपको पहले रिचार्ज पे तीन साइकिल्स जो हैं रिचार्ज साइकिल्स फ्री मिलेंगे। इसका मतलब टोटल आपको 168, 168 जीबीज यूज कर सकते हैं आप तीन महीने में पहले रिचार्ज पर। ये थे 28 दिन के जो वैलिडिटी है वो रिचार्जेस। अभी इसके बाद के जो रिचार्जेस हैं जियो के वो सब्सिक्वेंटली ज़्यादा ज़्यादा होते जाएंगे। चलो दोस्तों अब बढ़ते हैं सातवें प्लान पे। सातवां प्लान है जो हाई हाई डेटा यूजर्स हैं। अभी से जो इसके आगे के प्लान्स हैं वो सब हाई डेटा यूजर्स के लिए हैं। 999 मतलब नौ सौ निन्यानवे रुपये का ये सातवां प्लान है जिसका वैलिडिटी नॉर्मली है 60 डेज, और लेकिन अगर आप पहला रिचार्ज करते हैं आपको मिलेंगे 120 जीबी 120 दिनों के लिए पहले रिचार्ज पर, अगर ये पहला रिचार्ज है। उसके बाद में सब्सिक्वेंटली आपको 60 जीबी मिलेगा 60 दिनों के वैलिडिटी पे। मतलब नॉर्मली ये जो प्लान है इसका वैलिडिटी 60 डेज है, लेकिन पहले रिचार्ज पे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स वो दे रहे हैं जो 120 जीबी है, 120 दिन तक आप यूज़ कर सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स बाकी सब एस एम एस कॉलिंग वगैरह वो सब बाकी आपको तो मिलते ही रहेंगे। जियो के बाकी के भी प्लान्स हैं एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे और नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। इसके सब डिटेल्स मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप उधर जाइए, सब डिटेल्स उधर दिए हुए हैं। मुझे लगता है कि ज़्यादा लोग ये प्लान्स नहीं लेंगे तो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बोल रहा हूँ। अगर आपको फिर भी इसका, इसकी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप लिंक पे जाइए और सब डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। तो ये थे complete details about Jio, Jio के जो प्रीपेड और पोस्टपेड प्लान्स हैं। uh, मेरे हिसाब से जियो के प्लान्स अभी भी सबसे अच्छे हैं। B S N, B S N L का ट्रिपल एस एक प्लान है, प्रीपेड प्लान तीन सौ, three hundred and thirty three rupees का, जिसमें आपको तीन G B data per day मिलता है। मतलब महीने के 28 डेज में आपको तीन G B every day use करने मिलते हैं। वो एक प्लान शायद अच्छा हो सकता है, लेकिन याद रखिए बी एस एन एल का स्पीड थ्री जी है और फोर जी नहीं है, लेकिन बी एस एन एल का कवरेज भी अच्छा है। तो अगर आप ऐसी जगह पे हैं जिधर जियो का कवरेज नहीं है तो शायद आप बी एस एन एल के प्लान्स, प्लान्स सोच सकते हैं, नहीं तो at least as of now जियो सबसे अच्छा और सबसे सस्ता टेलीकॉम ऑपरेटर है, उनके प्लान सबसे अच्छे हैं। आप अगर अगर कोई सवाल है आपको तो ज़रूर मुझसे कमेंट्स में पूछिएगा। अगले वक्त तक के लिए।